हेलो फ्रेंड्स, adarsh rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं momos बनाने की बहुत ही आसान तरीका, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे देखिए हम एक लिए हैं बॉल और उसमें हम ऐड करेंगे यहाँ पे ढाई सौ ग्राम यहाँ पे हम मैदा लिए हैं। तो आप अपने आवश्यकता अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको बनाना है उसके हिसाब से आप ले सकते हैं। और इसमें दो चम्मच इसमें ऐड किए हैं घी और इसको अच्छा से हम अब मिला लेंगे। इसको बढ़िया से मिलाने के बाद हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर और इसको बढ़िया से हमें एक सॉफ्ट डो तैयार करना है। तो इस तरीके से देख सकते हैं कि हमारा डो यहाँ पे ए, हम बनाकर और रेडी कर लिए हैं, एकदम सॉफ्ट है। अब हमें इसको 10 से 15 मिनट के लिए इसको ढककर हम रख देंगे। तब तक हमें यहाँ पे इसके लिए स्टफिंग तैयार कर लेना है इसमें भरने के लिए। और यहाँ पे हम लिए हैं एक बाउल, उसमें हम लेंगे यहाँ पे एक कटोरी लिए हैं पत्ता गोभी क्रश करके। और उसके बाद हम यहाँ पे ऐड किए हैं सोयाबीन। तो सोयाबीन को हमने यहाँ पे पानी में भिगोकर और उसका पानी निचोड़ कर और इसको हम ग्राइंड कर लिए हैं। और उसके बाद हम यहाँ पे ऐड किए हैं लहसुन, मिर्चा और अदरक बिल्कुल थोड़ा सा, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये हम वेज मोमोज का रेसिपी बता रहे हैं आपको। और ये हम एक यहाँ पे ऐड किए हैं सीक्रेट, जो कि है अजीनोमोटो। इसी से दुकान वाले मोमोज बनाते हैं, इसीलिए इतना टेस्टी लगता है। तो आपके पास नहीं हो तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, इससे टेस्ट एकदम दुकान वाला लगता है। उसके बाद यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक ऐड किए हैं और डेढ़ चम्मच के लगभग यहाँ पे ऐड किए हैं सोया सॉस। अब हम इसको बढ़िया से मिला लेंगे। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच मैगी मसाला। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। और एकदम दुकान के जैसे ये मोमोज हमारा बनकर रेडी हो गया। तो इस तरीके से आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और मेरा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर, मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। बेल आइकन को ऑल पर कर लीजिए ताकि जो भी हम वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। यहाँ पे हमारा स्टफिंग रेडी हो गया है और हम जो यहाँ पे डो तैयार करके रखे थे उसको हमें बढ़िया से दो तीन मिनट के लिए हमें इसको बढ़िया से और इसको सॉफ्ट करके और उसके बाद हमें एक छोटा छोटा यहाँ पे गोलियाँ बनाकर रेडी कर लेना है। और थोड़ा थोड़ा इसमें हमें ड्राई मैदा लगाकर और इसको एक पतला सा हमें पूड़ियाँ बनाकर रेडी करना है। पूड़ी हमारा एकदम पतला होना चाहिए तो तो भी हमारा ये बढ़िया से मोमोज बन पाएगा। तो देख सकते हैं आप, इस तरीके से हम सारे यहाँ पे पूड़ियाँ बनाकर और रेडी कर लेंगे। और इसको आपको क्या करना है कि कॉटन के कपड़े से ढक कर रखना है, नहीं तो फिर इस सूख भी जाता है। तो इस तरीके से देखिए हम आपको बनाना बता रहे हैं। देखिए कितना इजी है ये। इस तरीके से आप बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही इजी है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। हम आपको बताएंगे कि देखिए इस तरीके से, और इसमें जो होल है इसमें चटनी आप लगाकर और इसको बढ़िया से खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। और इस तरीके से हम एक और बनाकर दिखा दे रहे हैं आपको। तो फ्रेंड्स आप इस तरीके से ट्राई नहीं किए होंगे तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये बहुत ही इजी तरीका है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है, देखने में भी अच्छा लगता है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना अनुभव मेरे साथ शेयर करिएगा। उसके बाद देखिए एक हम दूसरे तरीके से भी आपको बनाकर ऐसे दिखा दे रहे हैं। तो आपको जो भी डिज़ाइन पसंद हो वो आप बना सकते हैं। देखिए इसको किनारे से ऐसे पकड़कर हमें चुनवट्टा इसमें देना है और उसके बाद इसको क्लोज करके और इसको थोड़ा सा हमें घुमा देना है। तो एकदम दुकान वाले जो मोमोज बनाते हैं उसका इसमें लुक आ जाएगा। तो देख सकते हैं इस तरीके से। तो दो डिज़ाइन हम आपको बनाकर दिखा दिए, जो भी आपको पसंद हो आप बना सकते हैं। यहाँ पे हमने एक प्लेट इस तरह से बनाकर रेडी कर लिए हैं और एक प्रकार से हम यह बनाए हैं। तो आपको जो भी पसंद हो वो आप बना सकते हैं। अब यहाँ पे हम इसको रेडी कर लिए हैं बनाकर। अब देखिए हम यहाँ पे लिए हैं एक जाली वाला, ऐसे हमें थाली लिए हैं और इसी में हमें लगाना है ऑयल। तो इसको बढ़िया से हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें स्टीम करने के लिए रखेंगे मोमोज को। तो आपके पास मोमोज वाला बर्तन ना हो तो इस प्रकार से भी आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं।
तो अब एक एक हमें बढ़िया से इसको आराम आराम से रखना है ताकि इसका शेप बिगड़े नहीं। और उसके बाद हम यहाँ पे पानी पहले से इसमें गर्म होने के लिए रख दिए थे इसको स्टीम करने के लिए। और उसके बाद देखिए हम यहाँ पे मोमोज को यहाँ पे रेडी कर लिए हैं। अब हमें इसमें पानी, देखिए हमारा पानी में बॉयल आ गया है तो अब हम इसमें रख देंगे और इसको लीड लगाकर हमें दस मिनट तक इसको स्टीम करना है। उसके बाद देखिए आप देख सकते हैं हमारा मोमोज यहाँ पे रेडी हो गया है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे और उसके बाद सेम प्रोसेस है, हम जो बाकी का मोमोज बना कर रखे हैं उसको भी हमें स्टीम कर लेना है इसी तरीके से। तो देखिए कितना आसान है बनाना, बिना किसी झंझट के आप बहुत ही आसानी से मोमोज बनाइए और घर पे एंजॉय करिए। और देखिए हम यहाँ पे बनाए हैं मोमोज वाला टमाटर का चटनी। तो इसका रेसिपी हम यहाँ पे शेयर नहीं कर रहे हैं। अगर आपको इसका रेसिपी चाहिए तो कमेंट करके बताइएगा, हम वो भी आपके साथ शेयर ज़रूर करेंगे। Thank you.